एक व्यूअर ने कमेंट बॉक्स में पूछा है कि As in क्या है, तो आइए फ्रेंड्स आज मैं आपको सिखाऊं As in, As to और As for, ताकि इन तीनों वर्ड्स को लेकर आप कहीं कंफ्यूज ना रहें। आइए सबसे पहले सीखे As to और As for. इन दोनों का मतलब होता है जहां तक बात की जाए या अगर बात की जाए। जैसे अक्सर आप अपनी डेली लाइफ में इस तरह का सेंटेंसेस बोलते हैं जहां आप कहते हैं मेरा दोस्त दुबला है, जहां तक उसकी बीवी की बात की जाए वह मोटी है। तो यहाँ इन दो सेंटेंसेस के बीच में मैंने बोला जहां तक बात की जाए, तो यहीं पर आप As to या As for का इस्तेमाल करेंगे। मान लीजिए अगर आपको कहना हो वह लड़की बहुत पढ़ी लिखी है, जहां तक उसकी हस्बैंड की बात की जाए वह अनपढ़ है, या अगर उसकी हस्बैंड की बात की जाए वह अनपढ़ है। तो यहाँ इन दोनों सेंटेंस के बीच में मैंने बोला जहां तक बात की जाए या अगर बात की जाए, तो यहीं पर आप As to या As for का इस्तेमाल करके अपने सेंटेंसेस को बोलेंगे। लगता है आप अभी भी कंफ्यूज हैं। आइए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं ताकि आप इस बात को आसानी से समझ सकें। अगर आपको कहना हो वह दुबला है, जहां तक उसकी बीवी की बात की जाए वह मोटी है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he is thin as for his wife she is fat. यहाँ मैंने बोला As for, यहाँ पर आप As to का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको कहना हो वह लड़की बहुत पढ़ी लिखी है, जहाँ तक उसकी हस्बैंड की बात की जाए तो वह अनपढ़ है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे that girl is highly qualified as to her husband he is illiterate. यहाँ मैंने अपने सेंटेंस में बोला As to, यहाँ आप As to की जगह पर As for भी बोल सकते हैं, यानी आप कह सकते हैं she is highly qualified as for her husband he is illiterate. अगर आपको कहना हो मैं ज्यादा पैसा नहीं कमाता हूँ, अगर बात मेरे दोस्तों की की जाए तो वो ज्यादा पैसा कमाते हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I don't earn more money as for my friends they earn more money. आप इस सेंटेंस को ऐसे भी कह सकते हैं I don't earn more money as to my friends they earn more. अगर आपको कहना हो मैं 2 रोटियां खाता हूँ, जहां तक मेरे दोस्त का सवाल है वह 10 रोटियां खाता है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I eat 2 bread as for my friend he eats 10। यानी मैं 2 रोटियां खाता हूँ, जहां तक मेरे दोस्त का सवाल है वह 10 रोटियां खाता है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको As for और As to का मतलब समझ में आ गया। आइए अब देखें As in क्या है। As in का इस्तेमाल हम सच एज के जगह पे करते हैं, यानी As in का मतलब होता है जैसे। जैसे आप ये पुराना डायलॉग सुने होंगे, आज मेरे पास बहुत कुछ है, जैसे बंगला, गाड़ी और बैंक बैलेंस। तो इस सेंटेंस को बोलने के लिए आप As in का इस्तेमाल करेंगे, जैसे today I have a lot of things as in bungalow, car and bank balance. आप चाहें तो इस सेंटेंस को सच एज से भी बोल सकते हैं, यानी आप कह सकते हैं today I have a lot of things such as As bungalow, car and bank balance. अगर आपको कहना हो मेरे पास कुछ अच्छे दोस्त हैं जैसे राजू, रोशन और अमन, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I have some good friends as in Raju, Roshan and Aman. तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको As in का मतलब समझ में आया कि As in का मतलब होता है जैसे, यानी सच एज की जगह पर आप As in का इस्तेमाल करके अपने सेंटेंसेस को बोलेंगे। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं ये पूरा कंसेप्ट आपको बड़े शानदार तरीके से समझ में आया। यहाँ मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास भी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करें, मैं जल्द आपके क्वेश्चन पर video बनाऊंगा। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।